दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं रिव्यू इसी बोट के 131 हेडफोन्स की, और मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको ये परचेज़ करना चाहिए या नहीं। अगर आप अभी इसकी प्राइस फ़िलहाल देखेंगे तो वो आपको अब बहुत ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस में मिल जाएगी। तो इसको मैं आगे आपको बताऊंगा कि अभी किस प्राइस में मिल रहा है, कहाँ मिलेगा, कैसे परचेज़ करना है। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है एक बार फिर से एक नए कमाल हमारे बेमिसाल वीडियो में। मैं हूं अतुल द्विवेदी, आप देख रहे हैं IndiGenuine audio YouTube channel. दोस्तों बिना किसी विलंब के आइए करते हैं प्रारंभ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इसको बता देता हूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये जो आपको हेडफोन्स मिल जाते हैं ये अच्छी क्वालिटी के हैं और प्लास्टिक फिनिश इसमें मिल जाएगी। ग्लॉस ब्लैक कलर ये हमने लिया हुआ है। इसके ऊपर देखेंगे तो अभी मुझे यूज़ करते हुए काफ़ी टाइम हो गया, तीन चार महीने से ज़्यादा हो गया इवन। और उतने टाइम में इसका जो बोट का सिंबल है ये देखिए, ये निकल गया है, मतलब निकल रहा है धीरे धीरे। और दूसरा वाला देखेंगे, अगर यहाँ पे लेफ़्ट साइड वाला है ये, तो लेफ़्ट साइड में इसका जो ऊपर का बटन जहाँ लगती है, जो आप प्रेस करते हैं, वो बाहर ही निकल गया है। पता नहीं कैसे गिर गया या फिर क्या हो गया, वो निकल गया। तो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं बिल्ड क्वालिटी इसकी कैसी है। हालांकि ये डिपेंड करता है, मान लीजिए गिर जाता है या फिर किसी भी प्रकार से ये बाहर हो जाता है। बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन आप लोगों के सामने है। वैसे अगर आप देखेंगे तो अच्छी क्वालिटी है, प्लास्टिक की क्वालिटी डिसेंट मिलेगी, ऐसा नहीं लगेगा चीप क्वालिटी मटेरियल आपको नहीं लगने वाला है। और जो इसका बॉक्स है वो उसकी क्लिक साउंड भी आप सुन सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मैग्नेट्स का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा इसके बॉक्स में। और जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पे आपको मिल जाता है I W P यानी instant to wake and pair technology, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है। मान लीजिए अगर आप जैसे ही ओपन करते हैं और निकालते हैं बाहर, वैसे ही ये आपके हेडफोन्स कनेक्ट हो जाते हैं। और उसी के साथ अगर मैं बात करता हूँ इसके और फीचर की, तो यहाँ पे 10 मिलीमीटर का आपको ड्राइवर मिल जाएगा। और जो इसका ये जो चार्जिंग केज है दोस्तों, ये आपका 4 टाइम चार्ज कर पाएगा, जिसके चलते आपको जो है जो पूरा एक बैटरी बैकअप इसका मिल जाएगा विथ केस, वो मिल जाएगा 12 आवर्स तक का, जो कि एक अच्छा डिसेंट बैटरी बैकअप इसका कह सकते हैं, डिसेंट बैकअप कह सकते हैं। बहुत ज़्यादा प्लेबैक टाइम तो नहीं है, हालांकि आपका काम इससे आराम से चलने वाला है। तो 4 बार अगर आप इसको चार्ज करेंगे तो इसका यही मतलब है कि ये आप अगर एक बार फुल चार्ज करेंगे तो 3 टाइम चलेगा, यानी 3 4 या 12, तो यही आपका लगभग 3 घंटे के आसपास चलने वाला है। मैं अगर अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करता हूँ तो हाँ, 2-2.5 घंटे आराम से चल जाता है, वहाँ आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। ये ब्लूटूथ 5.0 को सपोर्ट करता है और यहाँ पे आपको टाइप सी भी मिल जाएगा। बॉक्स जो है उस पर देख सकते हैं बोट की ब्रांडिंग है, और ये भी अब धीरे धीरे ख़त्म होने लगा है। बॉक्स की जो बिल्ड क्वालिटी है, जो इसका डिज़ाइन है, वो कैरिएबल है, आप इसको कैरी कर पाएंगे, कोई और डिज़ाइन आपको इसमें नज़र नहीं आएगी, आराम से आपके पॉकेट में फिट हो जाएगा। बट एक चीज़ जो आप नोटिस करने वाले हैं दोस्तों, वो है कि ये जो आपको केस मिलता है इसमें आपको कुछ दिन बाद क्या होगी कि देखिए ये सारे इसके ऊपर स्क्रैचेस वगैरह आने लगेंगे अगर आप इसको सही से नहीं रखेंगे तो इसका जो प्रीमियमनेस है, जो ग्लॉसीनेस है, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। वो तो खैर यूजेस के ऊपर डिपेंड करता है, आप कोई भी चीज़ यूज़ करेंगे तो वो डेफिनेटली उसका जो ग्लॉसीनेस है वो ख़त्म होने लगेगा। इसी के साथ मेरे पास एक मीवी का है और इसमें देखिए थोड़ा मैट फिनिश के साथ आता है ये, इसका जो बॉक्स है उतना ज़्यादा ग्लॉसी नहीं है, तो इसको मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। इवन इससे पहले मैंने इसको ख़रीदा हुआ था, बोट से पहले ख़रीदा हुआ था, बट ये अभी भी वैसा ही है। और यहाँ पे देखेंगे तो मीवी जो लिखा हुआ था इसके भी पेंट थोड़ा थोड़ा जा रहे हैं, बट इसके कंपैरिजन में इतना ज़्यादा इसमें आपको कोई भी डिफरेंस नज़र नहीं आएगा। अगर मैं अब बात करता हूँ दोस्तों इसके साउंड क्वालिटी की, इसकी कनेक्टिविटी की, तो जो बेस्ट चीज़ मुझे इसकी लगी है वो है इस प्राइस पॉइंट में इसकी साउंड क्वालिटी, इसका बेस और इसका टेबल। बेस जिस हिसाब से आप प्राइस पे कर रहे हैं उस हिसाब से डिसेंट है, बहुत ज़्यादा हाई तो नहीं मिलता है बट आपको लो भी नहीं मिलेगा। फील होगा कि आप कोई म्यूज़िक, अच्छा म्यूज़िक सुनेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ आपने कुछ कानों में अपने लगाया हुआ है। दूसरी चीज़ आपकी अगर मैं फिट और फिनिश की बात करता हूँ तो साउंड क्वालिटी तो बहुत बढ़िया है, पर इसकी फिट और फिनिश सबसे घटिया है, सबसे बेकार है। और ये मैं बहुत सारे यूजेस के बाद आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप इसको फिट करेंगे, कानों में लगाएंगे तो देखिए पहली बात तो यहाँ पे आपको इसका जो कफ है वो नहीं मिलता है, जो ईयरपीस आपके मिलते हैं सिलिकॉन वाले वो नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आपके कानों में ये सही से बैठता नहीं है। अब जब आपका ये एयर लॉक एयर टाइट नहीं होता है, यहाँ से आपका पूरा पैक नहीं हो जाता है, तो बाहर की नॉइसेज आती रहती हैं, जिसकी वजह से आपको ज़्यादा हायर साउंड में सुनना पड़ेगा। पहली बात, साउंड में कोई भी दिक्कत नहीं है, साउंड बहुत अच्छी है। हालांकि अगर आप इसको इसके प्राइस रेंज वाले कई सारे हेडफोन से कंपेयर करेंगे ट्रूली वायरलेस से, तो मैं ये कह सकता हूँ कि इसमें आपको उससे ज़्यादा ही बेटर जो ऑडियो क्वालिटी है, जो बेस है, जो ट्रेबल है, ये सब आपको मिलने वाले हैं। बट एक चीज़ जो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आई हुई है और वो है इसकी जो ये डिज़ाइन है वो, और इसकी जो कंफर्टनेस है वो मुझको बिल्कुल नहीं पसंद आई है। आधे घंटे आप इसको आराम से ऐसे कानों में लगा के छोड़ दीजिए, आपके कानों में पेन होने वाला है। और इवन मैं अपने कानों में भी हो सके तो आपको दिखा दूंगा कि इसको दो तीन घंटे यूज़ करने के बाद यहाँ पे इतना दर्द हो रहा था और वहाँ पे रेडिश रेडिश हो गया है मेरे कानों में। फिर भी मैंने इस्तेमाल किया क्योंकि आप लोगों के लिए रिव्यू लाना था इसका। तो ये चीज़ मुझे इसकी बहुत ज़्यादा ख़राब लगी है। हालांकि एक इशू मेरे साथ इसमें और हुआ था कि ये ख़राब हो गया था, चल ही नहीं रहा था, पैर ही नहीं हो रहा था, बट विद इन वारंटी था, तो मैंने इसको सेंटर में दिया। उन्होंने फिर बिना किसी ज़्यादा जवाब सवाल के बिल देखा, बिल के बाद इनवाइस देखी, तो इनवाइस लेके उन्होंने इसको रिप्लेस कर दिया। चार पाँच दिन के बाद मुझे दूसरा उन्होंने ऑर्डर करके मेरे घर पर ही डिलीवर करवा दिया। तो डिलीवरी जो है काफ़ी अच्छी तरीके से हो गई। और प्रोडक्ट है भाई वो ख़राब हो जाता है, बट इस हिसाब से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने प्रोडक्ट लिया हुआ है तो ख़राब हो जाएगा। तो इसमें जो इनकी सर्विस मिलने वाली हो आपको एक क्लास की सर्विस मिलेगी, आपका जो है प्रोडक्ट रिप्लेस हो जाएगा अगर विद इन वारंटी है। मेरा तो रिप्लेस करके दे दिया बट ख़राब हो गया, ये एक चीज़ सोचने वाली है कि ये मॉडल ख़राब भी हो गया। टेन मीटर की यहाँ पे रेंज मिल जाती है आपको। रेंज के हिसाब से आपको कोई भी समस्या नहीं होगी अगर आप इसको कॉलिंग के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं।
तो कॉलिंग के लिए भी आप इसको ईजिली यूज़ कर पाएंगे। वहाँ जो है कॉल्स वगैरह पे आपको आवाज़ आराम से सुनाई देगी। हालांकि हर ट्रूली वायरलेस की एक प्रॉब्लम होती है, चाहे वो आप एयरपॉड्स यूज़ कीजिए या फिर आप यूज़ कीजिए किसी भी ब्रांड का, तो वहाँ पे आपको एक समस्या होने वाली है, क्योंकि एक तो छोटा सा रहता है, आपके कानों के पास आप लगाते हैं। अगर आप कॉल्स लेते हैं और आप आराम से बोलते हैं, यानी बहुत ज़्यादा स्लो बोलते हैं, जैसा कि आप फ़ोन पे लगाकर माइक पास में तो बोल लेते हैं, वैसा अगर आप करने वाले हैं तो इनका माइक्रोफोन एक तो छोटा होता है, ऊपर से ये आपके जो माउथ है उससे दूसरी डायरेक्शन में होता है। अब आप ऐसा बोल रहे हैं तो आपकी जो ऑडियो है, जो वॉइस है, जो वेव्स हैं वो आगे की तरफ जा रही हैं, तो यहाँ पे पहुँचने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से अगर आप स्लो बोलेंगे तब तो कोई भी ट्रूली वायरलेस आपका हेडफोन हो तो वहाँ पे सपोर्ट नहीं करेगा। बाकी एज सच और कोई इशू नहीं है, वो मैंने फील किया, चाहे मीवी की बात करूँ, चाहे इसकी बात करूँ, चाहे 141 की बात करूँ या फिर रॉकर्स वगैरह की बात करूँ। बट जो नेक बैंड होते हैं, जैसा कि मेरे पास एक बोल्ट का था नेक बैंड, आप देख सकते हैं, ये इसका अभी एक उड़ गया है और टेप वगैरह लगाया है, बट ये कॉलिंग के लिए इस्तेमाल हो जाता है। तो इसमें क्या है, आपने ऐसे इसको लगाया और ऐसे बोलने लगे आप, तो माइक आपके क्लोज आ गया माउथ के। तो अगर आप कॉलिंग के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं और आराम से कोई ऐसी इन्वायरमेंट में बोलना चाहते हैं जहाँ पे आप आराम से धीरे से बोलना हो आपको और आसपास के नॉइज़ ज़्यादा ना आए, क्योंकि साइड से नॉइज़ आएगा, आपकी आवाज़ सीधी जा रही है और नॉइज़ इस तरफ से आ रही है, तो वहाँ कॉलिंग में थोड़ा दिक्कत आपको हो सकती है। चाहे जो आपके हों, बहुत अच्छे नॉइज़ कैंसिलेशन वाले अगर हेडफोन्स हैं, हाई एंड टॉप एंड वाले जो आपके आते हैं प्रीमियम वाले, तो उनकी बात दूसरी है, बट सब में प्रॉब्लम रहती ही है जो भी आप ट्रूली वायरलेस आपके हेडफोन्स लेने वाले हैं। नेक बैंड क्या है कि आपके क्लोज रहता है माउथ के, तो मैं तो यही रिकमेंड करूंगा अगर आपको स्लो आवाज़ के लिए चाहिए, अगर आप कॉल पे बात करना चाहते हैं या फिर गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं जिसमें आपको ऑडियो की ज़रूरत है, तो डेफिनेटली आप नेक बैंड को ज़्यादा प्रेफर कीजिए इन ट्रूली वायरलेस हेडफोन्स के कंपैरिजन में। कनेक्टिविटी इसकी 10 मीटर कहते हैं, 10 मीटर की रेंज मिलती है, 10 मीटर में आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। और इससे दूर भी मैं पहन के जाता हूँ अपने कानों में लगा के, मोबाइल यहाँ पे छोड़ करके स्टूडियो में, तब भी ये काम करता रहता है और फिर से डिस्कनेक्ट हो जाता है जब और दूर जाता हूँ, फिर पास आ जाता हूँ, जैसे ही रेंज में आता है फिर से कनेक्टेड हो जाता है। तो कनेक्टिविटी के मामले में चाहे मैं जिस भी पॉकेट में रख दूँ, थोड़ा दूर भी रख देता हूँ, दबा रहे कहीं भी रहे, कोई भी समस्या नहीं है। पहले जैसे नए नए जब मैंने लिए थे कुछ ब्लूटूथ हेडफोन्स, तो उनको जो जेब ही में रख लो तो एक अगर इस साइड लगाया हुआ हूँ, पहले जैसे एक सिंगल सिंगल वाले पीसेज में आते थे तो एक साइड लगाया रहता हूँ, तो अगर अपोजिट जेब में रख देता था तब भी वो छोड़ देता था, पकड़ता नहीं था, या फिर जेब में अगर कहीं ऐसा वैसा रख दूँ तो भी नहीं पकड़ता था। बट इन सब में ऐसी कोई भी इशू हमें नज़र नहीं आई हुई है। तो अब फाइनली अपने कंक्लूजन पे आते हैं कि क्या आपको ये परचेज़ करना चाहिए या नहीं। तो देखिए, एक तो अगर आप इसकी प्राइस देखेंगे, उसकी अगर मैं बात करूं तो ये तकरीबन आपको 799 या 899 में मिल जाएगा। ऐसे जैसे ऑफर्स चलते रहते हैं।
वरना आपको 999 में तो हमेशा मिलता ही रहता है, उस प्राइस पॉइंट में आपको मिल ही जाएगा अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे। अमेजॉन से परचेज करना हो तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उससे परचेज कर पाएंगे। और अगर मैं बात करता हूँ कि आपको परचेज़ करना चाहिए तो देखिए ऑडियो क्वालिटी इसकी बेस्ट है, कॉलिंग भी आपको डिसेंट मिल जाएगी, बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है बट आपका काम चल जाएगा, समस्या वहाँ पे नहीं होगी। 10 मिलीमीटर का ड्राइवर है तो बेस वगैरह भी आपको यहाँ पे अच्छा मिलेगा। सबसे वर्स्ट चीज़ इसकी है कंफर्ट। अगर आपको 10 मिनट 20 मिनट आधे घंटे यूज़ करने हैं, आधे घंटे बहुत ज़्यादा हो गया, अगर आपको 10-15 मिनट यूज़ करना हो तभी आप इसको परचेज़ कीजिए। और अगर आप जो है कंफर्ट के साथ आपके कान लोहे के हैं, आपको कोई भी समस्या नहीं होने वाली है कानों में, चाहे जितनी देर लगाए रहिए, तब तो आप इसको खरीद सकते हैं। वरना अगर आपको कंफर्ट से प्यार है तो डेफिनेटली आप ऐसे कभी मत लीजिएगा, आप वही जो है हेडफोन्स लीजिए जिसमें आपके ये सिलिकॉन रबर वाले ईयर पीसेज आते हैं, ईयर टिप्स आती हैं, तो इन्हीं का इस्तेमाल कीजिए, प्रॉपर फिट भी रहते हैं और कंफर्टेबल भी रहते हैं। वरना मेरे तरह इसको मैंने अपने भाई को गिफ्ट किया था, वो तो हार मान गया इससे, बोला भाई ये मैं नहीं यूज़ कर पाऊँगा, तो उसके लिए फिर दूसरा लिया गया है। <laughs> तो ऐसे ही कुछ इसका सिनेरियो चल रहा है भाई, यूज़ करना पड़ रहा है क्योंकि परचेज़ किया है। बाकी कंफर्ट से मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ। इसको एक तो वैसे ही प्रॉपर फिट नहीं बैठता है ये कानों में, दूसरा मैं क्या करता हूँ कि इसको ऐसे देखिए हल्का सा ऐसे कानों में लगा देता हूँ, हल्का सा, एकदम हल्का सा, और फिर भी ये अगर थोड़ा और अंदर टच होता है तब फिर दर्द करने लगता है। तो इस मामले में तो भाई मैं कहूँगा कंफर्ट इसमें बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी कंफर्ट नहीं है। पता नहीं कंपनी वालों ने क्या सोच की है, डिज़ाइन बनाई। प्रोडक्ट इनका बहुत अच्छा है, प्रोडक्ट में कोई भी कमी नहीं है, बस वही एक बार ख़राब हो गया था, तो प्रोडक्ट कोई भी ख़राब हो सकता है, पर इनकी सर्विस काफ़ी अच्छी रही, उन्होंने जल्दी से रिप्लेस कर दिया, नया ऑर्डर भी कर दिया, मुझे 5-6 दिन के अंदर मिल भी गया, तो उसके लिए वेल एंड गुड, उनको थम्स अप। बट सबसे बेकार चीज़ इसकी डिज़ाइन है, इसमें कंफर्ट बिल्कुल नहीं है। बाकी सब कुछ इसका बेस्ट है, इस प्राइस पॉइंट में एवरीथिंग इज़ बेस्ट, बट जब आप इसको लगा के एंजॉय नहीं कर पाएंगे तब तो सब बेकार ही हो गया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको लग रहा हो कि मैं इसकी बुराई कर रहा हूं तो प्लीज़ आप जाइए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप परचेज़ कीजिए। जो है परचेज़ करेंगे, मुझे भी कुछ एफिलिएट में हो जाएगा <laughs> इनकम, वरना फिर आप मेरे से मत परचेज कीजिए, कहीं परचेज कीजिए, ले जाके एक महीने यूज़ करके देखिए, रोज़ 2-3 घंटे लगा करके। अगर कानों में आपके रेडनेस ना आ जाए तो आप आके मेरे पे फिर से कमेंट कीजिएगा कि भाई आपने गलत कहा है, बहुत कंफर्टेबल है। तो मिलते हैं इस अगले वीडियो में, तब तक के लिए जो है वंदे मातरम।